शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें लोग कहते हैं कि तकरीबन सौ साल पहले यहां कुछ नहीं था यह पूरा अलाका एक जंगल था अलग-अलग किसम के जानवर जैसे तेंदुए, चीते, गिद, सियार बिलकुल फ्री घुमा करते थे धीरे धीरे समय के साथ यहां शेहर बसा आबादी बड़ी और जंगल खत्म हो गया जंगल तो खत्म हो गया लेकिन उसके कुछ जानवर यहां रह गए इंसान की शकल में अपने अपने इलाकों में अपना जुर्म और अपना हुक्म आज भी चला रहे हैं आप लोगों को मेरी बात समझ में आ रहे हैं आज से अपसे तुम लोगों की लूट पाथ गैंग बाजी खून खराबा जमीन कबजा सब बंद हो जाना चाहिए यह मेरी रिक्वेस्ट नहीं और रहे हैं नंदिनी, मैं मैं मानों को मिठाई के लाओं रहे हैं जंद एंद एंद करेंगे और कोन के अगले हैं झाल झाल बड़े बड़े महात्माओं ने कहा है कि भारत की आत्मा गाओं में बस्ती है इस मौामले में या तो वो अंजान थे या फिर मासू क्योंकि आज भी इस देश के कई इलाके एक विपत सकूनी संघर्ष में उल्चे हुए है उनमें से एक जगह है आनन्दपुर और हिंसा का ये रक्त चक्र आनन्दपुर के इस रक्त रंजित संघर्ष में इतने लोग मरे हैं कि उन महात्माओं के भारत की आत्मा अब यहां बस नहीं भठक रही है आनन्दपुर का ये चरित्र रक्त चरित्र है नर्सिम्हा देवा रेटी आनन्दपुर कस्वे के दबंग बाहु बलीयम में दे नर्सिम्हा का एक बहुत ही वफादार आदमी वीर भद्र जो निचली ठीक का होने के बावजूद अपने काम और रगन से नर्सिम्हा का इतना करीबी बन चुका था कि नर्सिम्हा अपने सारे काम वीर भद्र के हाथ में दे उसकी सलाह पे पूरी तरह निर्भर हो गए ये देखकर नर्सिम्हा की पिरादरी खास कर नागमनी रेटी इलाके में वीर भद्र की बढ़ती ताकत से बहुत चलने लगा वो वीर भद्र का सूपड़ा साफ करने के लिए घात लगाए बैठा था तो वहीं दूसरी तरफ तेज तर्रार आदर्श्वादी वीर भद्र ने दबे कुछले सोशित समाज और निचली तुका नेता बन के आने वाले जिला परिशद जुनाव की तैयारी में कमर कसली थी नसिमा रेडी के आशिर्वाद से इस जिला परिशद में जितनी भी सीते हैं उन सब पर एक एक करके हम खुद बैठेंगे अब हमारे लोगों को हर रोज कम से कम आठ घंटे काम पीने का साफ पानी बच्चों के लिए शिक्षा और उनके आगे बढ़ने के अवसर प्राप्त होंगे लेडी सहब ने हमारी महिनत और वफादारी को ध्यान में रखकर हम पर खरोआँ करके हमें इतना बड़ा मौका दिया है तो हमें भी पहले से कहीं ज़्यादा कड़ी महिनत करनी होगी और हम करके दिखाएंगे मैं आप लोगों से वादा करता हूँ कि आप लोगों की मदर से हम नर्सिमार रेडी के हर सपने हर सोच को पूरा करके दिखाएंगे रेडी साथ अपने लोगों में गुसा है विर्भद्र जल्ला पर्षद की कई सीटे बाटा है अपने जातवालों को क्या मतलब अपने लोगों को हमारे लाके में तो कई लोग विर्भद्र के जातवाले भी हैं हमें सभी जातवालों का ख्याल रखना होगा विर्बदर ठीकी कर रहा है कर रहा है सिर्फ खह रहा है मतलब? आपका इस्तमाल कर रहा है वो आपकी ताकत को अपनी ताकत बना रहा है आप यहां बैटे है बागर वो दावा करता पिर रहा असल लेडर वो है दो तरफा नुक्सान है आपका कैसे? अपने लोगों की नजर में आप गिर रहे हैं और दूसरी जातियों में जखां आपको बड़त मिलने थी उससे मिल रही है आपके दादा जिने एक बार एक बार पुरे थी खून खून इस सडक पे बर से काल सरप ले आए नाक उठाए आग विझे सब पत पर फन फैलाए को खीच खीच के पाड़ दे जबड़ों को फिर ना कभी तस पाए डाल डाल पे भाण गाल ने खार फिर कोई पनपन पाए आज सर्वास्वास्वासं बंद सनमति दनमन चिता की पस्मरम सर्वाशत्रुनां बेवत्वमरक्दमरक्दमरक्द अर्थ तदसंभाव अर्म धल्म अस्त्रफ शस्त्रफ तंद्ध द्रोहर क्रिशारणत 시청 अर्म धल्म अस्त्रफ शस्त्रफ तंद्रोहर क्रिशारणत ख loose संपोल्ष य। अरे वहाँ इद का चांद आया है भई भावी ऐसी कोई बात ही नहीं है आप तो जानते हैं जबसे इनका एलेक्षन का हुआ है जरा भी फुरसत नहीं मिलती कितने लोगों की चाय बनानी पड़ती है रोज दो जाते तो चारा जाते है होता है लागू भावी ओ वीर बद्र त तो बारे तो बहुत शिकायत सुनने को मिल रही है भावी शानी के बाद तारी भी शिकायती लगती है बैस बाते मत बनाओ पहुत दिनों के बाद तुम पकड़ में आयो बैठो मैं सरा कॉफी बना रही है तुम आप नर्सेमा जी आपको बुला रहे हैं मैं अभी आया पहस नहीं करनी मैंने फैसला कर लिया है लेकिन एड़ी साब ये फैसला करने का हग दो खुद आपने मुझे दिया था पहस मत करो आप बेशिव जवाब ना दे लेकिन मुझे तो अपने लोगों को जवाब देना ही पड़ेगा ना तेरे लोग कब से हो गए रहे तेरे पाप दादा है क्या तू मैंने जबान दी है उन्हें किस से पूछ कर दिया तुपने रेड़ी साब सारी जिंदगी इतनी मेहनत आपके लिए इतना काम करने के बाद ये सवाल कर रहे हैं आप मुझसे एई हैसान किया क्या काम करके हा उसके बदले मेर्शिमाजी ने कितना कुछ किया तेरे लिए मैं सब समझ रहाओ नाग बनी सब समझ रहाओ मैं लेड़ी सा 되어 सब बहुत शैलिया मैने अब आगी चल कर मैं इस बास को ओए तंकी देता है नर्शिमाजी को मुह क्या मना रहा है नेचे कर आंक नेचे कर आंक डालो डालो में इनने तो तीखा ही चलता है नारी चलो यहां से क्या हुआ यहां से मैं कहा रहा हूं कि अधिन हुआ क्या चलो चलो यहां से अरी हां तो दून दो हुआ क्या हां वी बत्रा ऐसे नाम मतलो शराम जा देगा मेरे पीट पीछे क्या का कर रहा था कर रहां को मेरे और नाम में जा ने ते यहां मध्यें घर्मा यहां मेरे तक रहां कि अ ुस्चा यह नहीं होता यह सिर्फ il एक इंसान की लगाई है, जो वो दूसरे इंसान से लगता है। कौन सी किताब? कौन से वेद में लिखा है कि तुम उनकी चाकरी, उनकी जी हुजूरी करने के लिए पैदा हुए हो। और अगर लिखा है, तो फार तो उस किताब को, कार तो उस दुबार को, जो तुम्हें नीच कहती है, फोर तो उस हाग को, जो तुम्हारे अंदर के इंसान को नहीं देख पाती है। आज तक किसी का दम लगी था, कि चूब भी करें। और ये, जो खल तक आपके थल्वे चापता था, तब सरे हम स्राप देता फिर रहा है। कौन क्या है, ये टिखाने का मौका सिर्फ एक ही बार आता है। और वो मौका मिलता नहीं है, चीनना पड़ता है। आपके लोगों को आप ही के खिलाब कर दिया। नर्शिमाजेब, दूद पिलाया आपने, और आपको खाटने निकला। जिस हशिये से तुम्हारे पुर्खे इन सालों की जमीन को चीर कर फसल उगाते थे। उसी हशिये, उसी कटार को इनके रक्ट से लाल करने का वक्त आ गया है। अब हम अपने हक की लाई लडएंगे। साला, जब पेड की श्याक, जट से ही लड़ाई करने लगे। काट तो। काट और से भी रहाय देलों चनाया, कस्मान अगराय योष्वराया, जित्याय शुत्याया, घिखंभराया, थस्मान अगराया, नमोशिवाया, नमोशिवाया दर्गा, ओ मंदा खेना, कौन मंदा? वीर बथ्रग दाया हाथ। कहिलास जनरस्टोर्स की पीछे वो सिवची का मंदर है ना उसके बगल में कर है उसका मार मत मारना होता तो अब तक मार दिया होता नागमणी साब को बात करनी है तुझसे तेरा बदी वापस भेज़ देंगे अगर इसके आने तक ये बात किसी और को बोली घर सिर्फ इसका सार आएगा तो चाहिस है तेरे पास हमारे साथ मिल और वीरभद्रा को मार देख मंदा वीरभद्र को मानने के लिए हमें तुमारी जरूरत नहीं लेकिन वीरभद्र को मनने में तुमारी जरूरत है वीरभद्र को हमने मारा तो उसके सब वोटर्स सब वोटर्स सुना में हमारे खिलाफ हो जाएंगे लेकिन तू उसका वफादार तू मारा तो लोग सोचेंगे शक करेंगे कि कुछ गणबड़ा है वही से भी उसके साथ रहके क्या मिलेगा तुझे आज तो उसका नवकर उसके बाद उनके बेटे सेंकर और प्रताप का नवकर लेकिन अगर उसको हटा दिया तू लीडर बन सकता है रावन के मरने के बाद लंका की गद्दी राम को नहीं वी भीशन को मिली ना पूसी के लगलोओंष जसे मादा की व्हुष्ट तूस्पर जस्पार देपhof याज से ग्रूसर पुप जनके उसाटर से बादातू जसे मौकर उसमा ना कि रम्हाभलच की ओन्म्हाँ झाल झाल पत्तार है रासम भाइचाब लगता है किसी की शिरारत ही हुआ पिचलो पिचलो वीर बाद्रम तुझे मारने आए है तेरे साथ बस बजब चालीस पचास मासूम लोग है तुझे मारने के लिए जरुवत पड़ी तो उन सब को भी मार देंगे पार निकाला नहीं तो पंच रड़ा देंगे सब को एक औरत की तरह उनमें छुपके तेरे साथ उन लोगों को भी मरवाएगा या एक मर्ड की तरह पाहना के अकेला मरेगा जोच ले थूए आप लोग आपको मार देंगे हैं आप लोग आप लोगो को पूसते होगा अप लोग कुस नहीं होगा आप मज़ा है आप लोग की सिर्दिगी का सवाल है आए मुझे! अरे कहा रहे? सामरिया के बात करो! बंधा? हाँ! ढोगी, साले! अरे मंधा, क्या हो गया तुझे? यू करा ये से? बाभी! जो रही है? बाभी है, तूल जो गरा था तुब की आगों में! क्या लगा था? इसके तुदाए, बतानी तुदाएगा! कर दोदीना था? आज उन सब की तरफ से सावख सिखान दूने! किस की तरफ से? क्या पोल रहा है? सब की तरफ से! क्या है पहला है? अब तेरे को मानता था था था? जचिन भी कि खीन दो नच्छा बाद कि तुने ना.. बाती आगा लेते आगा है पिर भाद़ ने च्छा दुने प्लिप भाद़ है टूमार है मार मन्ता जाजिए सकोले को प्रसाद रगा, भी इस की तो चाह ऑद नेगी मुझे मार मार तूम आगा मन्ता मार दिखना गैस अले मार मता को लिवार मता को ली चला तूँ मार मार दिखना के साथ वास वदाया देना तू इसे मारता वास अब को दिखाई देना चीचा का खालत गना चल्दी चांव कि आपकी प्रतर समय없이 जावा सब्साभी चांव मन चल्दी चांव कि और्जी अभी? मैं सब्सक्राइब डॉला सब्सक्राइब उन्हें मं इस रधाध करना शुझाव जो बुरा हुआ, बहुत बुरा हुआ, तेरे अपने नहीं मारा है, जब नुष्मन कांक के भीजर घुश के बैच जाए, तो कोई भी क्या कर सकता है पता है किस मारा है, सो लोहों के सामने मारा मंदा ने तेरे बापको, मंदा ने मंदा ने सब के सामने मारा है पापको, मगर मंदा के पीछे क्षे कूं था मिसाला नरसिमा रिटी, नागमणी रिटी इन सब ने, सिर्फ मंधा ने नहीं मारा है, जिन लोगों को सर पे बिठा के रखा था, उन्हों नहीं, वीर भद्र मरा नहीं है अभी, उसका खून जिन्दा है, खून बाना है नहीं है, बाउंगा, और तब तक बैता रहेगा, जब तक ये जमीन इनके रख्ट से लालने हो जाते है जब तक ये जब दम है, तक ये रखा बैता है काट पीट पीट ढल पीट हाथ पाओ मार थेज ओ नाच नाच उंगलियों पे नाच नाच रात सारी मौत का हूं मैं मदारी बाज डमरुजी कटारी नाच मौत का अनन्दपूर यह कैसी जगा है तुमारा अनन्दपूर रहने के लिए अच्छी जगह ना रहने के लिए और भी अच्छी जगह मतलब यह शहर में रहो गया जी और पापा का नाम क्या है वीर भद्र ब्रामुन हो जी नहीं अगवान में विश्वास करते हो पहले खुद में पैर नहीं जू सकते थे किसके? हाँ पैर इंप्रेस हो जाते पापा नन्दपनी मैं कभी वो काम नहीं करता जिसमें मेरा मन नहीं मन नहीं मतलब? क्या ज़रूरत है ये सब के? शादी तुम से कर रहा हूँ तुम्हारे पापा से नहीं वैसे अगर तुम चाहो तो तुम्हारे पैर्चुने में कोई अधरास की मुझे मार खाई है कभी और क्या बोले तुम? पहले में खुद में विश्वास करता हूँ फिर भगवान में अरे? भगवान हर चीज में होते है तुम्हे है मुझ में है मेरे पापा में भी है एक छोटा जूट बोल देते हैं क्या चाता तुम्हारा? मैं कभी जूट नी बोलता जूट मत बोलो ए चरी कहा है इसमें आज तु मुझे पहली बार मले होते हैं तुम्हे बात तो क्या देखती भी नहीं में तुम्हें क्यों तुम इतने टेड़े हैं? नंदुनी सीधे लोग हमेशा टेड़े दिखते हैं प्रिशेटो, उमसे बात करनों बेकार है क्या हुआ? मेरे, तेरे पाबाको मुझे अरचा रोगा बाची मेरे इस वक्त नंदिनी को पता नहीं था कि प्रताब एक कभी न खत्म होने वाले सफर पे निकल रहा है नागमनी रेड़ी और नरसिमा देवा रेड़ी की भारी सुरक्षा के मद्दे नजर प्रताब का भाई शंकर जंगल में छिपके नागमनी और नरसिमा रेड़ी के सपोर्टर्स पे लगातार हमले करने लगा अर जजबे में मिलावट है प्रतिशोद घी ये आज की महा भारत है यहां सिर्फ रख्त च्रिक्त है प्रता बारत है यहां सिर्फ रख्त च्रिक्त रख्त च्रिक्त रख्त राध्त च्रिक्त इन गुरिला हमलों के नतीजे से हम रत चवित्र में एक ऐसा किरदार आया जो राजनीती नहीं रतनीती का राक्षस था नागमनी रेड़ी का बेटा बुक्का रेड़ी बुक्का ने पहले ही आनंदपुर को बीस्वी सजी से किसी अंधे युग में ठकेल रखा था और अब वो शंकर के भाई प्रताप के आने की खबर सुन अपने बिल से बाहर निकला टैरो केदर जा रहा है सुना है वो शंकर का भाई प्रताप रभी आया हुआ है चुनाओ तक चुप चुनाओ तक शुप चुनाओ तक शुप आओ उपर आओ हर रोज यहां के कई बंदूक उठा रहे थे किसान खेतों में हल चलाना छोड़ बं बना रहे थे आनंदपुर के ऐसे माहौल में प्रताप रभी ने अब कदम रखा दुरगा है उनी में से एक है जिनोंने पापा को मारा था बाकी भी मिलेंगे पुलिस क्या करेंगे पुलिस की वज़े से तो यहों तक पहुचने की चोड़ तू इस सब में मत पढ़ तू अपनी पढ़ा ही पे ध्यान दे पापा भी यही चाहते थे थे ना तू पढ़ देख रवी मेरी यह लड़ाई सिर्फ उन लोगों के खिलाफ नहीं है जिनोंने पापा को मारा है उस सारे लोग सब सब जिनके लिए जिनके लिए पापा लड़ रहे थे उनके जिम्मेदारी भी तो मुझ पर आगई न और जब तक सब को सब को इनसाफ नहीं म मा कैसी है? अपने वजूद की लड़ाई थी ऐसे में ये कहना मुश्किल है कि इस वक्त प्रताप चक्र व्यूख के कितना बाहर था और कितना अंदर शंकर कैसा है? वो ठीक तो है? तुभारी दोस्ट कोई नंदिनी का फोल आया था? कोई किसी को बिना वज़े इतनी बेर है में इसे क्यों मारेगा? इस किसम के लोग घर भी हो के क्या हमारी? किसी के मुँपे लिखा होता है क्या? कि उसके पीछे ऐसे लोग होंगे? शुकर करो तुम सही सलामत बैठे हो गर में देखो नंदिनी घल्ती सबसे होती है तुम प्रताप को भूल जाओ पापा मैं प्रताप से प्यार करती हूँ और यह जो भी हुआ है उसके पीछे का सच जाने बिना मैं अपना इरादा नहीं बदलूँगे देखो अलो नंदिनी प्रताप प्रताप तुम कहा हो प्रताप? तुम जीकता हो यह क्या हो प्रताप मेरे पापा को महार डाला नंदिनी नंदिनी मैं कभी सूच म महीं नीए सकता था महार भावी तो टूक सी कही और अब मेरे भाईया के पीछे पुलीस पड़ी होई शंकर मिल गया है जिन्दा? प्रताप प्रताप शंकर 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 मतलब तो मेरा भाई इधर है इधर किदर है? इधर आपके थाने में कौन बोला तेरे को? देखिए मुझे खाबर मिली है उसे आज ही पकड़ा है अपने किदर है मेरा भाई? आवाज नीचे नीचे साले चेहरे का चट्डी बना दूँगा देखिए परताप ने कोई कानून नहीं तोड़ा इस पर कोई क्रिमिनल केज भी नहीं है कानून के मुताबिक आपको इन्हें इनके भाई से मिलने देना होगा कौन है बेटू? वकील पिजल वकील कानून सब मैं हूँ मैं तो तुझे भाई से मिलना है हाँ मिला जाओ कुझे जाओ कर ले बहुत मिला वोगया भाई पिलाप मिलाप कानून के मुताबिकी मार दिया पिलाप कर दो दो तुझे वाँ कर दो दो पिलाप कर दो दो गया बहुत मिलाप प्रताथ पुले कामने ठीकाने पेचार हो यह थे तेडी साहप मेरा पर्दियों और मेरा बेटा दोनों मारे गए इस दुन्या में प्रताथ किसी वाब मेरा कोई नहीं है तैदी थी हम यहां से चले जाएंगे अर। हमको कुछ नहीं चाहिए, आप यहां से शेयर जले जाएंगे, मैं प्रता आपका मनाऊंगी, वो मेरी बात जरूर मानेगा, मेरा बच्चा मेरी बात कभी नहीं टालेगा, रेड़ी साहब, रेड़ी साहब, मैं, मैं हाथ जोटती हूँ, रेड़ी साहब, अगर मेरे बैटें मेरे दिल में इस वाइसी बात है तो ऒर निकाल देगा, वो निकाल देगा अपने दिल से, मैं आपको वच्चण देती हूँ, तो है बारस, भास, तो है, हैसान कर रही है क्या, तेरे बेटे को बोल के, हम नुआ, तेरे पती को, तेरे पती को तूद पिलाया हमेरी, और वों हमें हमें ही तेरा बेटा शेंकर अर्चिमा जी को मानने की तयारे में था जल पारिकाल उसको पारिकाल पुलिस है सरकार भी उन्हीं की है लेकन कब तक शिपेंगे हम भी देखते हैं प्रताब तुम्हारे पापा और तुम्हारा भाई हमारी अपने थे उस साले तुम्हारे इन इस आननपुर गाउं के हजारों जंत के दुश्मन है तुम बस यहारों को डरना नहीं हम तुम्हारी हिवासत करेंगे उन सालों से तो बदला लेना हमारा काम है नहीं मेरा काम है जजबात ही हो रहे हो तुम के एक बार भी तभी बंदूख पकड़ी है तुमने नहीं कि बंदूख नहीं चाहिए कि में कठार को सांगा उंतिनों मैं तुम्हारे जजबात समझता हूं मैं लेकिन प्रताफ इतना आसान नहीं है यह तुम ये काम हम पे चोड़ दो बाप मेरा बाई मेरा मा मेरी बदला भी मेरा होगा हम एक ऐसा प्लान बनाएंगे कि नर्सम्ह, नाग्मनी और मन्दा तीनों को एक साथ एक टाइम पे मारेंगे नहीं एक साथ में अलग-अलग एक एक करके और हरें के बाद अगले को वक्त दोंगा ताकि उसे मौत का खौफ मैसूस हो मतलब मौत तो मौकती हो कि उनके लिए इतनी आसानी से चुट करा नहीं दोंगा नाग्मनी ने प्लान बनाया मंदा ने किया और नर्समहरेडी ने ओडर दिया तीनों को मारूंगा और वो वो गुमती नर्समहरेडी की पीवी जिसे मेरी बापनी बहन बाते थी उसके सामने बेस थी कि मेरी मा की मेरी मा को तपड मारा और वो जो शाहब गड़ी देखती रही संसे बेली मैं सकूर लगवा आस्टा नर्समहरेडी कुआ पार्म कुआ कुआ पार्म कुआ कुआ झाल झाल पुजाशास्तम अस्तके अगनी अस्यसाहेव अस्ति ब्रह्म पर्ममत्वमे वाइति देवा क्याई दानिम जयातु सर्वनम तुम पेटे बहुशीक चिल्ली बन के गुमते रहते हो और उसकी मा तुडिया भर में मेरी बेहन बन कर गुमते बिठती रहते हैं साली आएति अंडोर्टन की कन्ने पहरे क्यो नहीं मार डाला पसोष्टी रेगे मेरा क्यो नहीं मारा क्यो नहीं मारा क्यो नहीं क्यों इससको एए एए उक्राइब चुप ठीक कहती है काकी उस पिल्ले को पेले ही मारना चाहिए था सब आपका वज़े से हुआ है चुनाओ तक चुप चुनाओ तक चुप मर कर लड़ो के क्या चुनाओ उक्राइब चुप तरोगा प्रताप ने अपसे कहा होगा हाँ बेटा जानती हूँ कैसी हो अम्में ठीक हूँ आँटी प्रताप कहा है पता नहीं वो मेंने टीवी पे देखा ये नरसीवा देवा रिडिक के खून में प्रताप को जिम्मेधार है थेड़ा है के वो सच आँटी में जाहती हो कि ये सच हो आँटी में प्रताप के मेरा नहीं जी सकती हूँ प्रताप किधर है नहीं बताया पीस पीस काटूंगा चोड़दे उसे चोड़दे उसे वर्मा यही खोपड़ी खोलदूंगे तेरी चल्टी चल्टी अधाड टको ये जांटी चल्टी तेरी चल्टी वलबे मुझे माफ करना मा? ये बुद्ट्रेठी इतना गेर जाय गा मैने सोचा भी निए था रहे दो प्रता किसी को क्या पता था कि बुक्का ऐसा करेगा अरसे लोन माजी ठोडसा ठोडसा अलो, बेटा ना बेटा थोडसा ठोडसा ले नाप पड़ेगा बस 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 बट्टा मैं तो भूली गई नंदनी का फोन आया था आया बट्राव विए लुट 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 वुट पुल्वे थो मिनुट्स तुमने जो कुछ मेरे बारे में पढ़ा हूर सुनाओगा सब सच है मैंने नर्से मार्य धिकुमार है आगे चल कर और भी कुछ डूखे जिन्हें भारूँ है वज़ए है मेरे पास मेरे जान खत्रे में है और जो भी मेरे साथ रहने का फैसला करेगा उसकी जान भी खत्रे में होगी मुच्च अपने के साथ तुम्हें इपनी सारी कर दो कर दो मैं आप से पूछने नहीं सिर्फ पता में आयाए आपकी बेटी को ले जा रहा होगा नंदनी की देखपाल मैं आपसे बहतर करूगा आशिरवात देना चाहते हैं तो तीची नहीं देगे तो भी कोई फरक नहीं पड़ेगा सुकराओ मंगलं बगवान विंदू मंगलं गरुड़ पजर मंगलं उन्ड़ी काक्षर मंगलं गरुड़ पनुहरी मंगलं गरुड़ पनुहरी मंगलं गरुड़ पनुहरी कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो गया कि विते घ साव अजा si अ झाला उर्त के प्रण लाओ कि अजब तभ तते पंड़ कि झाला फैसे उड़ तत pén अजब पीट पीट के तु सांड बन गया वरीब तेरी मुर्गी की तांग बन गया ले मचे से चवाचा चवाचा क्या जमीदार का है का तुर राजा हम निकालेंगे तेरा जन्नाजा पैसे बानाओ हो हो पैसे बानाओ हम निकालेंगे तेरी मुर्गी की तांग बन गया है यूनादी पैसे बानाओ हम इजारे पैसे बानाओ कैसी में तु सोधो है ती में तु खाआ है हमें रूखा जखके तेरे बाब का क्या चांता है तो पार नहीं तो बात नहीं हमार सक्षादों थोड़ा सा देल भी पर दाश्ट नहीं यू नदी पैसे बारा अरे जारे साला पैसे बारा तो पैसे बारा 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 झाल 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 सत्राइव निर्क जारिद्धा जारीं थिर्क जारीं नाट चारीं काम्यान है स्थाफ डृडद्ध कुमार दिया कॉम एछए क्यों डरतापी होगा कर दो कर दो कर से बाहर नहीं निकल रहा है नागमणी पुलिस की छावनी बनी हुई है उसका घर ऐसी पुलिस प्रड़क्शन तो आज तक किसी को नहीं दी बड़े बड़े असर रोज चाय पीने के लिए वहां आ रहे हैं एक आगी एक बात बोल दुनिया में आज तक कोई पुलिस किसी को बचा है क्या अरे से सैकड़ों को बचाया है सैकड़ों को नक्सलेट्स दुम लोगों को मच्चरों की तरब मार रहे हैं उपर से नेता लोग लात लात मारते रहते और नीचे से गुंडे गल्ली से डिल्ली तक थपकी थपकी देते रहते हैं शेरम नहीं आती क्या पहले खुद को बच्चा लो आध में दूसरों को बच्चाना क्या मजाग कर रहे है सैर एक दो छुटी छुटी बातों का आप लोग बतंगल बना देते हैं बुरा लगा है चोड़ दो अच्छा तो रधी का क्या होगा पकड़ा जाएगा सर क्या पकड़ते काउन पकड़ते जली पत्र कबूत फिर मजाग कर रहे हैं सर सर अगर आप लोगों को पॉलिस पर भरोसा नहीं है तो फिर हम लोगों की सिक्यूरिटी क्यों लेते हैं आप मेरा लाइफ तेरे डिपार्टमेट के सेकुर्टी के वूपर डिपेंड नहीं है मेरा खुद का कंस है, गुंडा है, पैसा है, और दिमाग भी है मैं पॉलिटीशियन हूँ पब्लिक को दिखाने के लिए ये सब ड्रामा करना पड़ता है इसलिए तुम्हे रखा है, तुम पर बरोसी की वज़े से ऐल बरोसी की वज़े बंगा है हुआ है कि वज़े वारामा है कि वज़े है वो शाला पुरताब पुलिस के बेस्वा मार्हाब बापको पापा जाओ हाथ नहीं लगाना पोस्त मॉटम के लिए लेके जा रहे बॉड़ी जाओ हाथ मत लगाना बॉड़ी ले जानी पड़ेगी प्रोसीजर है जाना हाथ रगाने कर नहीं हमें चो कुछ भी करना है वो इस बात को ध्यान में लेके करना है अब जेखो न तुम्हारे पड़े एक ओफिसर था तुम्हारे पड़े एक ओफिसर था तुम्हारे बात में भी यह होगा जाना जाना सोचा रास्ते में फालो बोल दूँ इन से मिलो अश्वीनिस न और यह है मोहन प्रसाद इंट्रिजिन्स ऑफिसर आपके बारे में काफी कुछ आपके बारे में भी सुना है मैंने प्लेशर मीटिंग यू सेम यह थेंक यू इस अब खाईए अरा खाओ यार बात बढ़िया अगरना है मुझे नहीं चाहिए अब क्वाइए अज सुवई एक पूरी काड़ी सब्ट की है विजह भड़ा में मुझे नहीं चाहिए और आम कुछ भी नहीं बचा पाएंगे ऐसा मुझे लगता है बचाना और लुटना तो सिर्फ एक नजरिया है श्विन जी जिसका फैसला अगर आप खौनल पर छोड़ दे तो बेतर होगा पुलिस जजबाद से नहीं किताब से चलती है जिसे हम कॉंस्टिटूशन कहते हैं जो नहीं किसी के साथ है और नहीं किसी के खिलाफ आपके कहने का मतलब है कि पुलीस को बस हाथ वे हाथ दरे बैठाए रहना चाहिए राइट बिल्कुल गाने बवुके की बंदरों के तरह बुरा मत देखो बुरा मत सुनो बुरा मत कहो हमारा टाइम आने तक और हमारा टाइम तो पिलेक्शन्स के बाद ही आएगा फिल्म स्टार शिवाजी एक नई पार्टी शुरू किया है बहुत बड़े बदलाव के हवा है इस बार नतिज़े देखकर ही खेल खेलना बतर बीटिंग करने वाले है इडिनो अब देखना बुका क्या करेगा बुका रेड़ी ने प्रताव प्रवी को मारने की बहुत कोशिश की पर जंगल में चिपे प्रताव तक वो कभी पहुँच नहीं पाया मेरा बाप का भूख भटक रहा है इधर उधर चारों तरफ इस तोरान चुनाओं की घोशना की गई अपनी पार्टी की गिर्ती लोग प्रियता पिता नागमनी रेड़ी की मौद से लगा धक्का और प्रताव के बढ़ते प्रभाव के मल्ले धजर पुक्का ने अपने भाई पुरू रेड़ी को चुनाओं में खड़ा किया खड़ा हो रहा है मेरा भाई जीतना चाहिए जो भी खिलाफ खड़ा हो अपनी यादकार भूमिकाओं से दिल जीत लेने वाले फिल्मों के नायक श्बाची गाओ की सोच थी अगर लोग उनकी फिल्मे देखने के लिए लाइन लगाते हैं तो लाइन लगा की वोट क्यों नहीं देंगे और वही जन्ता अगर उन्हें फिल्मों में नायक के किरदार में देखकर सिक्चे उचालती है तो फूल उचाल के जन्नायक क्यों नहीं बनाएगी इसी सोच के साथ शिवाजी ने राज के चप्पे चप्पे में मीटिंग्स शुरू की और उसी दोरा को है आनन्द को पर उन्हें ये बता नहीं था कि यहां सिर्फ बुक्का का सिक्का चलता है सव सव गुंडों को सिल्वर स्क्रीन पे अकेले पीठने वाले सुपरिस्टार शिवाजी को बुक्का ने आनन्दपुर से भगा दिया इससे शिवाजी के अहम को चोट पहुंची इन्हों ने अपने सलाकार राम मूर्ती से सवाल किया इस हमले के पीछे कौन है बुक्का रेड़ी हमारे आपोजिशन में जो लड़ रहा है उसका बाई है वो यहां के लोग बोलते हैं कि बुक्का एक राक्षस है यहां तक बूलते हैं कि अगर उसे साप काटे हैं तो साप भी मर जाएगा फिल्मी डायलग मत बोल रा मूर्ती यह डायलग बूलना मेरा कामेर है डेमोक्रासी में बुक्का जैसा राक्षस कैसे हो सकता है कैसे के सावल का क्या सावले से है तो है तोहारा मतलब यह कि इस पूरे इलाके में कोई भी ऐसा माई का लाद नहीं बुक्का जैसे राक्षस का मुकाबला कर सके है बाप विरबद आपकी लाई लडेंगे भाई शंकर और पल होन बहेगा यहां दोनों का कतलवा और बदले में निकला प्राताओ पिश्टरो प्राताओ प्राताओ काम उवाई प्राताओ प्राताओ झाल झाल बहुत सुना है तेरे बारे, बहुत, उमीद है उसमें से कुछ तो सच होगा, मुझे पता नहीं आपने क्या सुना है, या ना बता है रे इसका, प्रताप, प्रताप, आई लाइक यू, तुम अच्छा काम करने वाला एक बुरा इंसान है, तुम्हारा गुड भी अच्छा, बैड भी अच्छा, लेकिन क्या है, तुम बहुत छोटा आपनी है, इतना बड़ा होने के बाद भी, माएं और ये डेमोक्रिसी, भुक्का जैसे लुच्छा, और इस मक्की का पर भी नहीं काड सकता, हाथी अगर चीटी के उपर पैर रख दे, तो चीटी मरता नहीं, उसे मसलना पड़ता है, तुमारे अंदर वो शमता है, तुमारे उने के पहुचू, आज भी बुक्का है, ब्रादर, सिर्फ करांटी कारी तरीकों से, सैकड़ो साल में किसी ने किसी का क्या उखाड लिया, अगर तुम रख तो नीती छोड़कर, राज नीती में आए, तो मैं तुम्हें कुरसी पे नहीं, कानून के सर पे बिठा तूँगा, लेके उस पार न चाहेगी जुदा राख कोई, भीड के साथ ही दल दल में उतरना होगा, तम आदमी समझतर दीता है, दिमाख वाला है, दिमाख का इस्तमाल कर भवा, लेकिन जल्दी, टॉपिक इस होगा, जा लगता है तूँआ, उसका बरुषा कैसे कर सकते हैं, जा बरुषा कैसे कर सकते हैं, जा सोच रहे हो, अपारण, तदब, बुक्का कैसा आदमे हमें तो पहले से ही मालो, लेकिन इसका किस्सा सुनने के बाद, मुझे तो सॉले को क्या हुआ? ए बबु, बोलना! मेरा नाम पाबु कादरी है, मैं एलेक्टिशिन का काम करता हूँ, मोटर वाइरिंग के स्लिसले में मैं दूसरे शहर गया था, जब तक मुझे ख़वर मिली, मैं वापस आया, मेरे बहन का रेप करके, उका ने उसको सड़क पे पेग दिया था, मैं अपनी बहन को लेकरके थाने गया, प्लिस ने रिपोर्ट लिगने से बना कर दिया, बोला कि, क्या गारंटी है कि मेरे बहर कर रेप हुआ है, क्या गारंटी है कि मुझे बोल रही है, जलालत से उसने अपने आप को आगे डगा लिया, उसको लेकर हो स्पीटर बागया, लेकर त्रासते वही वो मर की, बेहन की लाश को देखकर, कि अपने मुझे परदाश्न नहीं बागया, इन वगल मेरे बादा में हुआ है, आप सब जानता है बुखका सब जानता है कि मेरे पहन का सब पुखका के उटा के रगया, और भुखका बड़ में को में महरूंगा तेख लेगा, एफ भ्कर अपिव से टाफ लेजिए प्रु वे लग्ट बेड शैनल लाव प में ल Uhr भूइच यज बिख हुग कर दो कर दो तुम अखेले नहीं हो इस पुकका साले ने तुम्हारे जैसे कई गरीबों पर अत्याचार किया है लेकिन मैं चाहता हूं कि यह फिलाल तुम उसके बारे में भूल जाओ तुम पर तुम्हारी बीवी की, मां की, परिवार वालों की सिमेतारिया है एक बल के लिए भी मत सोचना की तुम अखेले हो हम सब तुम्हारे साथ हैं मैं वादा करता हूँ तुम्हें बदला मिलेगा जाओ जाकर अपने गरवालों को समालो और अभी के लिए वो करेटी को भूल जाओ नरसे मारे डी को मारा तो नाग मनी था उसे उड़ा है तो अब ये ये पुक का है कल उसे मारूंगा तो परसों कोई और पैदा हो जाएगा इस प्राब्लम की जड़िक सिस्टम है और अगर ये सिस्टम बदलना है तो मुझे खुद सिस्टम बनना पड़ेगा शिवाजी साहब की सोच बहुत सही है बंदुक की ताकत से कही बड़ी राजणी तेक ताकत है और अगर वो ताकत मेरे हाथ में आई तो जो हाथ हमें आज रोक रहे हैं कल हमें सलाम करेंगे पापा और वैया का सपना मैं पूरा करूँगा और शिवाजी वो सीड़ी है जो मुझे मेरी मंजल तक पहुंचा सकती है मुझे बस एक एक नहीं शुरुआत की जरूरत है आज से यों छुप-छुप के पीछे से वाल करना बंद अब मैं सामने से लरूरा प्रच्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् इसे निवटने वाले कामों के लिए मौहीं तुझ को पॉलिटिक्स में लेकर आया और तुम उनी को हमारे सामने फेंग रहे उन कामों के लिए मैंने अलग से रखे हैं यह तो सिर्फ दिखावे के लिए कि यह थे वह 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 देमा का इस्तमाल आसे तुम्हारा प्रमोशन किया ब्रादर आसे यूर मैं संद्ध अब क्या हो तेरे वो रहमुर्दी बताएगा वह थे लिए अपास अप्मी है तुमारा विर खासम खास मंदादरेंगा तो आप क्या करना है? सबसे पहले लाड़ी कट पाल क्योंकि मन में सफाय होना हो एक नेताक शकल क्लीन होना चाहिए टापिक इस ओफा प्रताप को टिकेट मिल गया है साला इलेक्शन में खड़ा हो रहा है वो लेकिन वो जीतना नहीं चाहिए उसको हराने का अगर वो जीता तो उसको नहीं साला में तुम सब को मारेगा मेरे जंगल छोड़कर खोले आम शेहर जाने पर हमारे दुश्मन आसानी से अटाक कर सकते है गोली कभी भी, किधर भी, कहीं से भी चल सकती है याद रखो कि सिर्फ बुक्का ही नहीं बलके उसके साथ जुड़ेवे कई लोग हमारे दुश्मन हो सकते है मुझे खबर मिली है कि हाली में उसका भाई पूरू रेड़ी मैंगलोर गया था कुछ लोगों से मिली अपने कुछ जातवानों से मिलकर नागमणी और नरसे महरेडी के कुछ परिवार वाले और सुपोर्टर्स हमारे खिलाफ साजिश कर रहे हमें 2400 गंटे चोकन्ने रहना होगा इससे पहले की कोई वार हो हमें हर खत्रे को काट देना चाहिए हमारे सारे दुश्मनों की एक लिस्ट पराओ और फिर हमारे हर दुश्मन और हर होने वारे दुश्मन को एक-एक करके उस लिस्ट से मिठा दो हरे हरे रामा हरे हरे क्रिश्मन मार दे जो भी तुझ से कट राएगा मार दे जैसे ही प्रताभ शिवा जी के साथ उतर पड़ावाही दल-दल में उसके दाहिने और पाहिने हाथ, एके और उमकार, कई एक्षन टीम बना के अपने शक और समझ से चुन-चुन के उसके दुश्मनों को ठिकाने लगाने लगे इस पुलेट और पैलट की जंग में, प्रताप रवी बहुत तेजी से इस इलाके की पूरी राजनीती को अपने कब से मिलेने लगा जिसके बदले में, बुक्का ने रवी के बहुत से लोगों को अलग-अलग जगाहों पे माउट का अमरित पिला-पिला के मारा उधर प्रताप ने अपना पूरा ध्यान वोट्रों का दिल जीतने में लगा की प्रजात अंत्र की बंजर जमी पे वोटू की बारिश करवा ली और शिवाजी की पार्टी के साथ बहुत जोर से जीता जिससे शिवाजी ने प्रताप रवी को मिनिस्टर बना धिया अपने भाई बुरू की करारी हार से बुक्का एक बच्चे की तरह रोने लगा और उसकी उपर कही मर्डर केसिस की वजए से इंस्पेक्टर अश्वीनी उससे अरेस्ट करने आई यू अरेस्ट बुक्का, चल्ड़ू मैं तुमसे कह रही हूँ बुक्का, वाट। जए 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 कल दो यू यू कलो मैं पावर है उसके पास मिनिस्टर है वो सरकार उसकी मुठी में है जंगल में जो जो सके साथ ही है खुंखार लोग है जार के सारे गुंडी उसके नम से कापते हैं इन हालात में तेरे लिए यही बेहतर है पिर तुह अंदर ही रहे तुह लिए बाप का पैदा हुआ है की नहीं है लिए बाप का बेता है की नहीं तू उस हरामजादे ने हमारे बाप थी मुझा कुछ तो जे जहालत कर आमें सरक पहला कहला किया हर दिन उसका पेपर में फोटो देखे पीवी पे देखें खुंजलता है मेरा रख दुबलता है मेरा मेरा रख खालता है यारा रख कर दुबलता है मेरा रख खालता है मैं तुमने खाली मैं तुमने खाली मकर पहले उसको मालेगा पुरू देख तुम्हें जहांसे नहीं कर लाएगा तुम्हें खुद को मान डालेगा पुक्का ने अपने भाई पुरू के चहरे पे नहीं उसकी आत्मा पे ठूका था वो चला मिलने सरजी से जो शिवाजी की ऑपोजिशन पार्टी के बहुत बड़े नेता सरजी की सबसे बड़ी ताकत ये थी कि सरजी लोगों को सच का वही रूप दिखाते जो लोग देखना चाहते थी उनकी आगाउर्शवानी जैसी आवाज ही उनकी पहचान थी जिससे भीख मांगने की पार ही अब फुरू रड़ी की थी लेकिन सरजी कभी किसी को भीख भी मुफ्त में नहीं देते सरजी से मिलना है नदू साहब नदू साहब मैं बुकका पापा हम सब आपकी पार्टी के है हरे आप नहीं करेंगे तो कौन करेगा बहुत सारे जजों को जानते हैं आप आप कुछ भी करके मेरे चोटे भाई बुकका की बेल करा दिजे बस मेरे चोटे भाई की पेल करा दीजिए प्लीज रिजुज नाइडिव साथ या तो भी क्या तो भी करता हैं जा थैंक्यू सार थैंक्यू क्या करेंगे क्या करता हैं कित्ते साल से आननपूर की सीड हमारे पास थी उन्हें परताप की वज़े से निकल गई सर्ण बुक्काई एक आदमी है जिसके पास प्रताप को मानने का पस्नल कारण है उसके जज़बात से निशाना लगाया तो गोली सही लगेगी तो खड़कू क्या कर रही तुम्हें उन्हें कापड़ियक फोन करो ना यह तरह नया घर अरे अरे आओ भाभी आओ वह उपर पांच बेटरूम है और नंदनी तेरा जूला भी वहां पर डाइनिंग एरिया और किचिन और आगे चलके उससरफ हॉल क्या हुआ और मा खास तेरी लिए तेरा पूझा घर खुश बुककरेड़ी बेल पर बाहर निकल गया सरजी की पहचान की मदद से बुकका रेड़ी जेल से निकल के अंडरक्राउंड हो गया शहर के पीचों पीच एक रिहाइशी इलाके महेश्वरी कंप्लिक्स के फ्लैट नंबर एक सो दो में अपना बिल बना के रवी को मारने की तैयारी में लग गया इससे प्रताप के लोगों में खलबली मच गई ऐसे असहाई हालातों में प्रताप ने बुकका का ठिकाना पता करने के लिए चार रास्ते अपनाए साम, दाम, तंड, धेद और बुकका तक पहुँच गया प्रताप की एक्शन टीम एक गित की तरह उस फ्लैट के इर्थ-गित मंडराने लगी और जब बुकका का एक नौकर सब्जी खरीद ने बाहर निकला तो प्रताप ने उसे किड्नाप करवा लिया बुकका महिने का कितना देता तुझे? सर, सर वह पासो रुपे मैं पांच लाक तुमाइब खेल अब शुरू हुआ जब प्रताप पुकका की सारी जानकारी लेके शिवाजी के घर पहुंचा और मामले पे अपना नजरिया आराम से पताया इस पी शिवाजी का आदेश था आदेश बाबू एलेकिश है बाबू प्रताप तेरे लिए एक तौफा है तेरे लिए एक तौफा है क्या साहब बुकका उसर ड़ाने किरे में एक टीम बनाएब उस टीम को तू लीड करेंगे तू लीड करेंगे खाना लगा दिया है बुकका को माने की मेरे और बहुत से लोग के पास वज़े है लेकिन तेरी कहानी सुनने के बाद मुझे ऐसा लगा कि उससे बदले का सबसे बड़ा हक्दार तू है बुकका का फ्लाट है तुम लोग वहाँ लखड के प्रिच से पॉंचों बिल्डिंगे पीछे एक पुली स्टेशन है इसलिए एकाम तेजी से करना होगा लेकिन ध्यान से यह लाका आबादी भरा है ज्यान रहे कि किसी भी मासूम को किसी तरह का नुक्साम नहीं पॉंचना जागा बिल्डिंगी फ्रंट एंट्री परी लाल शट पहना हुआ पेपर पढ़ता हुआ एक आदमी तुमारा इंतजार करेगा तुम लोग उसके पीछे और इसी के इशारे पर अंदर जाओं फ्लैक नहीं पर एक सोब और एक जरुली पाँ तर वाजा को निवाला लाका अपना झाल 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 पुरताबन्न मुझे माफ कर्मा, पुरताबन्न, पुरताबन्न मुझे चोड़ो, हरे चोड़ो पुक्कारेटी की दिन तहाडे दिल दहला देने वाली हत्या की बाद, पूरे शहर में तनाव फैल गया हाला कि सभी को पता था कि इस हत्या के पीछे कौन है, लेकिन प्रताब रवी का नाम लेने से हर कोई डर रहा था सिवाए शिवाजी की बार्टी के कुछ नाखुश लोग बिन दहाले खुले आम एक रियाशी इलाके में बुक्का और उसके आदमें को कच्वा जाना और खुद विधान समा में बाचा रहा है प्रताब डेमोक्रेसी को ठूंक रहा है, वो एक खुणी है और आप एक खुणी का सपटर रहे सर आओ प्रताब आओ आओ डेमोक्रेसी को ठूंक रहा है, कहां थे आप लोगां? जब डेमोक्रेसी प्रताब के ओपर ठूंक रहा था? प्रताब खुणी है हाँ है खुणी अरे भगवान राम ने और कृष्ट ने भी लोगां की भलाई के लिए खुण किया था बहता करता है पहले सोचो, किसका खुण किया? काई को खुण किया? किसी महात्मा को मारा क्या? भुक्का रिड्डी एक राक्षस है और ये प्रताब मेरा राम कापी के जोगा दौन ओडर किसी भी राज का सबसे पहला और बड़ा ज़रूरत है पुलिस वगरा है इस काम के लिए देकिन पुलिस अपना तमाम जोर लगाने के बवचूद किसी भी स्टेट में दौन ओडर पे कंप्लीट कंट्रोल नहीं कर सकता आज मैं सरकार नहीं सूपर सरकार है मैं शिवाजी राओ चीफ मिनिस्टर गोशना करता है कि आज से हमारे राज में घुंडा राज नहीं चलेगा और घुंडा राज का खात्मा वही कर सकता है जो स्टेट का सबसे बड़ा घुंडा है और घुंडा तुम है तुम टॉपिक इस ओबर ओमकर चाहते है शहर के सब बड़े खुंडों और ग्यांग वालों को कले हमारे घर पर बुलाई है लंच के लिए बेगम पेटनर सेंग मेधी पतनम पशुपति पंजा गुट्टा राजू किंग कोटी श्री सेलम यादो सनत नगर लड़ू क्रिश्टन बलकम पेट मलेश कौत्त वासू सतार खान अमीर पेट पुर्शोत्तम शम्शाबाद मंजले क्रॉस रोड गॉला रवी कह देना सब को प्रताप रवी ने खुद बुलाए क्रॉस रवी ने खुद बुलाए क्रॉस रवी ने खुद बुलाए और रवी ने खुद बुलाए प्रताप रवी के नाम का प्रभाव ऐसा था कि शहर का आम आदमी तो क्या नामचीन गुंडे भी उसके नाम से डरते थे इसी वज़े से उसके खाने के बुलावे थे वो सिर्फ चौके ही नहीं बलकि खुश भी बहुत थे पर उन्हें ये भी शक था कि प्रताप रवी उन्हें खाने के अलावा शायद और भी कुछ किलाने वाला मेरे बुलाते ही आप लोगों का यहाँ फॉरन चले आने के लिए शुक्री उमीद है कि आप लोगों को हमारे रायल सीमा स्पेशल रावी संगटी और नाटकोडी बुस पसंदारी ये सब माने बनाया लोग कहते हैं कि तकरीबन सौ साल पहले यहाँ कुछ नहीं था यह पूरा इलाका एक जंगल था अलग-अलग किसम के जानवर जैसे तेंदुए, चीते, गिद, सियार बिलकुल फ्री घुमा करते थे दीरे दीरे समय के साथ यहाँ शेहर बसा आबादी बड़ी और जंगल खत्म हो गया जंगल तो खत्म हो गया लेकिन उसके कोई जानवर यहां रह गए इनसान की शक्रों में अपने अपने इलाकों में अपना जुर्म और अपना हुक्म आज भी चला रहे हैं आप लोगों को मेरी बात समझ में आ रहे हैं आज से अब से तुम लोगों की लूट पात ग्याइंग बाजी खुन खराबा जमीन कबजा सब बंदो शानची यह मेरी रिक्वेस्ट नहीं ओडर रंदनी मैं मानों को मिठाई खेला हूँ जनता एक ऐसी जात है जो कभी भी किसी की वफादार नहीं होती चाहे वो डेमाक्रसी हो या फिर कुछ भी और इस बात की प्रताब को राजनीती में आने से पहले ही समझ थी और इसी लिए उसने अपने कई तरीके अपनाए पुलीस स्टेशन में लिखी जाने वाली अफ़ायार प्रताब के घर के दर्वाजे पे एक कुहार बन गई कोर् और अन्धे कानून से तंग आये लोगों ने प्रताब के नाम को अपना सहारा बनाया जैसा जैसा प्रताब चाता था वैसा वैसा होता गया ऐसा नहीं था कि सभी उसके साथ थे जो नहीं था वो नहीं रहा पैसा जल्वा और ताकत ने प्रताब रवी को एक आदमी से एक सिस्टम बना गिया लेकिन प्रताब की सिंदगी हमेशा ऐसे ही ताकत भरे रास्ते से गुजरने वाली नहीं थी आगे चलकर उसके रास्ते में एक बहुत बड़ा रोडाया उस कहानी का विस्तार रक्त चरित्र की दूसरे अध्याय में मेरी मा का शरीर को दो तुकड़ों में देखा मैं मेरी बेहन पूरी चली हुई थी अपने माई को देखी नहीं पाया वो पुरा विक्र गया था जिस परिवार को बचाने के लिए में अपने बतले को भूल गया उसी परिवार को उसने खतम कर दिया अब मेरे पास सिर्फ बतला है वो मुझे मारना चाता है और मुझे उसे मारना पड़ेगा पीट पीट ढल पीट हाथ पाऊ मारने उसी हराना है फिर मारना है हर को ही जोस की मदद करे या मदद करने की सोचे भी उरा मारने से नहीं उसे मारे पिना मारने से दरता हूँ अब क्या मतीत को सिर्फ याद रखो वरतमान को परखो और भविश का चिंता करो से नहीं परखो और पाऊ करें परखो और परखो परखो खुल खुल के सीने में बहता है जो लावाबन के फोरत है जिसने मचाई कहदा इतिहास गवाबन के वो रक्त है सर्वत है बात पुन की क्या परिवाशा जोज जान पतिशोद की बाशा आज के वारत की महाबारत में जो बात पुन शेरे पर शेयगी टे पर शेयगी टे पर शेयगी टे पर शेयगी कर दो कर दो कर दोनी को ये दर्वार कि देज से कही जिर चड़ता राज दिलक कही जलती मृत्यों सेजवे कही तुपानी खई पली तानी दे गर्माया मुक्त है सथिया पीती युग युग पीते लाकत लावो रंत है एक ही रंग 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 दे बहता, फिर भी बे दुखा, वो है सहता, जो आए दिस से अरिक रिश्टन, यही शाथ तू यही बीत रहे रख चरीप रहे, रख चरीप रहे, रख चरीप रहे कर रहे रहे कर दो कर दो